इस मौके पे मैं एक बहुत बड़ा ऐलान करने जा रहा हूँ कि बाबा साब अम्बेडकर के जीवन को बच्चे बच्चे तक पहुँचाने के लिए दिल्ली सरकार उनके जीवन पे एक बहुत भव्यनाटक तयार कर रही है। बाबा साब अम्बेडकर की 65 पुन्यत थी है। मैं समझता हूँ कि बाबा साब अम्बेडकर भारत के सबसे बड़े सपूर थे। उन्होंने देश का सम्विधान बनाया। दुनिया का सबसे बहतरीन सम्विधान बाबा साब अम्बेडकर ने हमारे देश को दिया। पूरा जीवन वो दलितों के लिए शोशितों के लिए लड़ते रहे। संघर्श करते रहे। और अगर मैं कहूं कि शायद आज तक के भारत के सबसे पढ़े लिखे नागरिक थे तो मुझे लगता यह अतिशोक्ती ने होगी। मैं नहीं जानता कोई और भारती है जिसने इतनी पढ़ाई कियो। आपको शायद पता नहीं होगा कि उन्होंने 64 विशियों में 64 सब्जेक्ट्स में मास्टर्स डिग्री हासिल की थी। एक मास्टर्स डिग्री लेने में नानियाद आ जाती है। उन्होंने 64 सब्जेक्ट्स के अंदर मास्टर्स डिग्री हासिल की थी। उन्होंने दो डॉक्टरेट डिग्री ले थी। एक अमरीका से और एक इंग्लेंड से। इतने गरीब परिवार से आते थे। उनके घर में खाने को नहीं होता था। जब वो इंग्लेंड में डिग्री कर रहे थे तो बीच में उनका वजीफा रुक गया, उनको डिग्री बीच में छोड़के आना पड़ा। और फिर वो यहाँ पर पैसो का जुगाड करके दुबारे डिग्री लेने के लिए गए थे। इतना पढ़ाई को इतनी जादा तवज्यू देते थे। दो विदेशों से डॉक्टरेट डिग्री ली थी उन दिनों में। आज की देट में कोई बच्चा अगर फॉरेन में पढ़ने जाना चाहता है। कितना मुश्किल है किसी के लिए फॉरेन में पढ़ने जाना अमरीका में इंग्लेंड में पढ़ने जाना आज की डेट में कितना मुश्किल है। उन दिनों में ऐसा शक्स जिसने दो-दो डॉक्टरेट डिग्री फॉरेन से ली थी। उनको और उस जमाने के वो पहले doctorate degree हासल करने वाले पहले भारती थे उनको नौ भाशाएं आती थी नौ भाशाएं और उनकी एक personal library थी किताबों के बड़े शौकीन थे personal library थी जिसमें 50,000 किताबें थी उनकी library का नाम था राजगीर और कहते हैं कि दुनिया के सबसे बड़ी लाइब्रेरी उनकी पर्सनल लाइब्रेरी थी इतना जादा उन्होंने पढ़ाई को तवज्जु दिया आज वो हमारे बीच में नहीं है लेकिन भारत भारत नहीं पूरी दुनिया उनकी कितनी कद्र करती है या आप इस बात से सोच लीजिए कि लंडन के म्यूजियम में आज कार्ल मार्क्स के बगल में उनकी प्रतीमा लगी हुई है इतने बड़े भारतिये थे जिन्होंने भारत का नाम पूरी दुनिया में रोशन किया हम 75 साल मना रहे हैं आजादी का 75th year of independence और इस मौके पे मैं एक बहुत बड़ा ऐलान करने जा रहा हूं कि बाबा साब अमबेड करके जीवन को बच्चे बच्चे तक पहुचाने के लिए दिल्ली सरकार उनके जीवन पे एक बहुत भव्यनाटक तयार कर रही है बहुत बड़े स्केल के उपर जवारलाल नहरू स्टेडियम में दिखाये जाएगा पांच जनवरी से दिखाये जाएगा उनके पूरे जीवन के उपर होगा उनके विचारों के उपर होगा इसमें नामचीन लोग इसके साथ जुड़े हुए हैं इसके डिरेक्शन में, इसके आर्ट डिरेक्शन में, इसके क्रेटिव में 100 फुट बड़ा स्टेज बनाया गया है, बहुत ही भव्वे नाटक बावसाब अंबेडगर के जीवन पर बनाया जा रहा है, पांच जनवरी को इसकी ये शुरू होगा और 50 शोज इसके कराये जाए जनता के लिए फ्री होगा, कोई भी आके देख सकता है, अंतराश्ट्रिय स्तर का इसका प्रोडक्शन है, और शायद भारत देश में पहली कोई सरकार है, जो बाबा साब अंबेडगर के जीवन को बच्चे बच्चे तक पहुँचाने के लिए इस किसम का प्रयास कर रही ह बाबा साब अंबेडगर का एक सपना था, जैसे वो बहुत पड़े लिखे थे और उनको पढ़ाई की कीमत पता थी, उनका एक सपना था कि भारत के एक एक बच्चे को अच्छी से अच्छी शिक्षा मिलनी चाहिए, वो कितना भी गरीब क्यों ना हो मैंने कसम खाई है कि बाबा साब का सपना मैं पूरा करूँगा, आज सतर साल हो गए आज़ादी के, अभी तक हमारे देश के अंदर गरीबों को अच्छी शिक्षा नहीं मिलती, मैंने कसम खाई है, बाबा तेरा सपना अधूरा, केजरी वाल करेगा पूरा ओमी कोरोन देश में एंटर कर चुका है, कई जगे से खबर आ रही है कि यहां भी ओमी कोरोन के पेशेंट पाए गए, वहां भी पाए गए, दिल्ली के अंदर भी पेशेंट पाए गए, लेकिन मैं सब को कहना चाहता हूं कि पैनिक करने की कोई जरूट नहीं है, घबरानी चीज की जो जो ऑक्सीजन है, बेड्स हैं, दवाईयां हैं, एकुप्मेंट है, जिस भी चीज की जरूरत है, उन सारी चीजों को हम परियाप्त मात्रा में एविलेबल कराएंगे, और चिंता ना करें, बस आप अपना काम करते रहें, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करें, मास्क पहनना बिलकुल न भूलें, मास्क सबसे जुरूरी है, घर से बाहर निकले तो मास्क पहन के निकलें, नमस्कार.